SDM बनने के बाद उसको Alok Maurya को क्या मिला? कुछ भी नहीं मिला। ज्योति मौर्य ने उसको सीधा ठेंगा दिखा दी। अब ज्योति मौर्य जैसे थोड़ा हो जाएगा जो पुलिस अगर भैया पत्नी को शेर पालेंगे तो वो एक दिन आप ही को डंसेगी। जैसे उसका बात विचार रहा होगा तब तो पति के मारने पे भाग गई, और वो भी का हो सकता है कि वही उसको बहाना मिल गया हो।
एक सफाई कर्मी है, मुझे बहला फुसला कर उसके घर वाले ने कहा कि हम ग्राम विकास अधिकारी हैं।
अच्छा, वो ज्योति मौर्य अपने बचने के लिए सीधा रेल रही हैं Alok Maurya के ऊपर ठीप रही हैं, तो ये बहुत गलत कर रही हैं। अपने बचने के लिए कुछ भी कर सकती हैं। तो जब उन शादी के आई थी, ऐसा तो हुआ नहीं, हम लोग की भी एक पत्नी है, हम लोग का भी शादी विवाह हुआ था, तो हमारा पति क्या कर रहा है, तुमसे झूठ बोला था ना, तो उसके साथ इतना दिन नौ साल दस साल पंद्रह साल के दिन गुजार दी, आपको दो दो बच्ची हो गई, और ये भी जान रही थी कि Alok Maurya ने हमको कहाँ कहाँ से पैसे लाकर पढ़ाई करा रहा है, तब क्यों नहीं छोड़ दी? जब वो अपने अब SDM बन गई तो उसको घमंड हो गया, घमंड हो गया कि Alok Maurya हमारा कर क्या पाएंगे। तो अपने पसंद के भैया पसंद करके उसको, जिसको अपना पसंद की बोल, भगवान कहते नहीं हैं किसी के लिए देर होता है अंधेर नहीं होता। जिसको ही पसंद की, जिसके लिए अपना सब कुछ छोड़ दी, वह तो बहुत बड़ा फराड निकाला, फराडिया निकला ना। तो ज्योति मौर्य आप कहाँ जाएंगी? पत्नी जो मतलब पढ़ाई कर रही हैं तो ऐसी सब महिलाएं नहीं हैं कि ज्योति मौर्य ही बन जाएंगी। तो पढ़ाई करना चाहिए, लेकिन अब पति जो अब पत्नी को मनबढ़ करके रखते हैं, लोग बोलते हैं ना घर में शेर पाल रहे हो, तो वही शेर बहुत भारी पड़ता है एक दिन में। तो इतना मनबढ़ भी मत पत्नी के कह दो, अगर जहाँ दस रुपए के काम है तुम दो ही चार रुपए में काम करवाओ, और उसको जानो कि पत्नी कहाँ खर्चा कर रही है, किस काम के लिए जा रही है, कहाँ जा रही है। जब उसका निगरानी रखोगे तो मतलब पत्नी के ख्याल रखोगे तो पति हो पत्नी हो सकती है कि आपके साथ रहे भाई, को उसके डर रहेगा कि मैं कुछ करूँगी मेरा पति देख लेगा, मेरा पति जान जाएगा। तो पत्नी के अंदर डर रहना चाहिए। जब पति पहले से शेर पाला है तो उसके अंदर कोई डर ही नहीं है, तो पत्नी क्या करेंगी, मनमानी करेंगी ना। तो इसलिए भैया इतना डर रखो पत्नी के अंदर, पढ़ाओ लिखाओ, साथ जाओ ले आओ, थोड़ा अपना काज करो, लेकिन पत्नी को अकेले मत छोड़ो पढ़ाई के लिए।
नहीं।
बच्चे के ऊपर बहुत बुरा असर पड़ेगा। अगर बच्चे मान लीजिए नौ साल के हैं तो इसका मतलब बच्चे अनपढ़ गंवार नहीं है। आजकल के बच्चियां छोटी छोटी रहती हैं, माँ बाप क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं उनको पता रहता है, क्योंकि बच्चे अब अक्सर कह के मोबाइल देखते हैं। और उसके बाद बड़े होंगे, उसी बच्चे का जब पढ़ाई लिखाई करेंगे का लोग पाड़ पड़ोस नहीं कहेंगे? ऐसा तो लोग बहुत करते हैं ना कि अरे तुम्हारी मम्मी SDM थी, जब कुछ बच्चे बनना चाहेंगे यही बोली बोलेंगे लोग ना कि अरे तुम्हारी मम्मी SDM थी, दूसरे के साथ ऐसे कर ली, ऐसे कर ली, ऐसे तुम लोग भी करोगी। ये बेटी के तुरंत लोग ताना मारेंगे, तो बेटी को सहन नहीं होगा, वो नहीं सोचेगी मेरी माँ बाप कैसे होंगे, लोगों के ऊपर कितना बुरा असर पड़ेगा। पूरी जो उनके करना था कर ही लिए, लेकिन पहले से नहीं जानते थे कितनी बड़ी नागिन हमारे घर में बैठी है, कब हमको डंस लेगी।
जी।
अगर वो जानता तो ऐसा नहीं करता, पढ़ाता ही नहीं ना। मैं ज्योति मौर्य की बहन हूँ। रही बात बहन की क्या, तो मैं जब यूट्यूब पे आई गई हूँ, मीडिया के सामने आई गई हूँ, ज्योति मौर्य जब हमारे ज़िले से तो भाई हमारी सिस्टर ही लगती होगी।
जी।
बारे में सोच रही हूँ कि ज्योति मौर्य ने ऐसा कांड कैसे कर दिया। है परमेश्वर हैं तो उनके पाँव पड़े ना, फिर पाँव पड़े तो इतना आदमी थोड़ा इतना कठोर पति हो जाएंगे कि इतने मतलब पढ़ाई कर ली है, सब कुछ ज्वाइंट है और उनके ओथा पे पानी फिर देंगे। इतना पति भी ओथा कठोर नहीं होते हैं। हर पत्नी अपने पति के पाँव पड़े, पति के पाँव पे धूल बन के रहे ना, पति के नीचे आई तो नीचे बन के रहे ना, क्यों सर से पानी चढ़ा दे रही हैं। तो ज्योति मौर्य सब लोग नहीं बन जाएंगी। हम हर पत्नी की बात कर रही हूँ, अपना भी बात कर रही हूँ। पति अगर कहेंगे भाई हाँ, रही बात गुस्सा में हर पति पत्नी में झगड़ा होता है, तो झगड़ा रहता है दो चार घंटे का रहता है, एक दिन का रहता है। क्योंकि मेरे साथ ऐसा झगड़ा कभी हुआ नहीं है, मेरे पति मेरे सामने बैठे हैं, मगर झगड़ा हुआ है बस एक घंटा या आधा घंटा के लिए हुआ है। और इस भी इतना ज़्यादा मेरा भी शादी हो गया है, पंद्रह सोलह साल हो गया है, लेकिन हम लोगों में ऐसा झगड़ा कभी हुआ नहीं है और ना तो हम लोग अलग हुए हैं। तो ऐसा मनबड़ करने वाले औरत को पति ही होते हैं। तो हर पत्नी को सोच समझ के रहना चाहिए भैया। हम तो यही कहेंगे ज्योति मौर्य के हैं कि जो पति से ऊपर होकर चल रहे हैं वही एक दिन आप पति को ही छोड़ दे रहे हैं। तो ऐसा ना करिए भैया, बहुत बुरा असर पड़ रहा है। ये तो है क्योंकि डर हो गया ना ज्योति मौर्य का, का करतूत देख के हर पति का तो चौंक गए हैं कि का पता हो सकता है। अब जैसे ज्योति मौर्य शुरू में इतना विश्वास और इतना भरोसा दी होगी Alok Maurya को, तभी तो Alok Maurya उसको पढ़ा रहे थे। का सोच रहे थे कि हमारी पत्नी हमारे साथ इतना बड़ा कांड कर जाएगी, कभी भूले में नहीं सोचे होंगे। अगर आज ये बात सोचे होते तो का उनके माँ बाप उनके पैसा देते पढ़ाने के लिए? कभी नहीं देते। और उनकी दादी भी इंटरव्यू दी है, मैं सुनी हूँ आलोक के, कि बोली हैं कि भैया जो आज दहेज का इंजाम लगा रहे हैं, सिर्फ दस हज़ार में शादी हुई है, दस हज़ार रुपये दिए हैं। अगर ज्योति के घर वाले इतने बड़े घर वाले के हेर रहे थे तो उन लोग दहेज क्यों दस हज़ार दिए? उनको तो और घर मिलता शादी विवाह करने के लिए ना, तो पहले क्यों नहीं क्या कर दिए वहाँ पे?
जी।
आज उनकी गलती देखा गई, आज वो पकड़ी गई, उनकी बेइज्जती हो रही है। तो अब Alok Maurya के फंसाने के लिए तो पूरी ताकत ही लगा दी, लेकिन लास्ट में जब इंसान गलती किया नहीं, वो लोग कहते हैं ना जिसके लिए कोई नहीं रहता उसके लिए भगवान रहते हैं।